नमस्कार साथियों, a very good morning all of you. स्वागत करता हूं आप सभी का 22 जनवरी दैनिक समसामयिकी की 4 बजे आप सभी का। मेरे प्यारे साथियों, सुबह की किरणें निकल चुकी हैं, जल्दी ही आप लोगों का आलिंगन भी करेंगी। जल्दी से उठ जाइए, बिस्तर छोड़ दीजिए और पढ़ना शुरू करिए। 15 मिनट में 15 सवाल, जो कि न्यूज के साथ साथ केवल उसी न्यूज के साथ आज का करंट पढ़ाने के लिए आपके लिए लाई गई हैं। चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन को। आप अगर सेशन में नए हैं, सेशन को जल्दी से शेयर और लाइक कर दीजिए और पढ़ना शुरू कर दीजिए। पहला सवाल, 22 जनवरी को प्रधानमंत्री वस्तुतः तेजपुर विश्वविद्यालय के 18वें दीक्षांत समारोह को संबोधित करेंगे। ये तेजपुर विश्वविद्यालय कहां पर स्थित है? तो मेरे प्यारे साथियों, हाल ही में प्रधानमंत्री वर्चुअली तेजपुर विश्वविद्यालय को संबोधित करेंगे, जो कि आसाम में स्थित है। यह तथ्य आप लोगों को मालूम होना चाहिए। क्लियर? तो आसाम कहां पर है? पूर्वोत्तर राज्य है और पूर्वोत्तर के जो 7 राज्य हैं उनमें से आसाम सबसे बड़ा राज्य है। सर्वानंद सोनोवाल यहां के मुख्यमंत्री हैं और यहां पर मेरे प्यारे साथियों दीक्षांत समारोह को ध्यान में रखते हुए कोविड नाइनटीन प्रोटोकॉल को फॉलो किया जाएगा। और यहां पर मेरे प्यारे साथियों, आसाम के इस विश्वविद्यालय के दौरान यहां के तेजपुर विश्वविद्यालय के कुलपति, याद रखिएगा विश्वविद्यालयों के जो कुलपति होते हैं वो राज्य के गवर्नर ही होते हैं, तो जगदीश मुखी यहां के कुलपति हैं जो कि इस सेशन की अध्यक्षता करेंगे। यह तथ्य आप लोगों को मालूम होना चाहिए। तेजपुर विश्वविद्यालय के बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो यह कहां पर स्थित है? आसाम में स्थित है और इसे एक एक्ट के माध्यम से केंद्रीय विश्वविद्यालय के रूप में स्थापित 1994 में किया गया था। आगे के साथ में मैं आपको अगर बताऊं तो मेरे प्यारे साथियों, तेजपुर के साथ मुख्यमंत्री की अगर बात की जाए तो आसाम राज्य आपको इस मैप में दिखाई दे रहा होगा, जिसकी अंतरराष्ट्रीय सीमाएं आपको बांग्लादेश और भूटान से साझा होती हुई दिख रही होंगी। यहाँ के मुख्यमंत्री सर्वानंद सोनोवाल हैं। विधानसभा में यहाँ 126 सीटें हैं। जगदीश मुखी यहाँ के राज्यपाल जो हैं, राज्यपाल हैं। 26 जनवरी 1950 तक यह एक रियासत हुआ करता था। साथियों, आप सभी साथी मेरे साथ में मेरी स्पेशल क्लासेस पढ़ने के लिए जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट Unacademy पर उपलब्ध हैं, अंकित 10 रेफरल कोड लगा करके मेरी क्लासेस को एक्सेस कर सकते हैं। बात की जाए मेरे द्वारा ली जा रही स्पेशल क्लासेस के अलावा पेड क्लासेस की, तो यूपीएससी में मेरे द्वारा इंडियन पॉलिटी और एसएससी में मेरे द्वारा फिजिक्स पढ़ाई जा रही है, उन्हें भी आप रेफरल कोड अंकित 10 ला करके यूज कर सकते हैं। साथियों, बात की जाए आप लोगों को उपहार वितरण की, तो आप लोगों के लिए Unacademy पर मोबाइल, मोबाइल लर्निंग ऐप आपको इंस्टॉल करना है Unacademy से, और वहां पर Unacademy पर राइज 2.0 नामक एक टेस्ट सीरीज चल रही है। उस टेस्ट में विनर्स को 3000, 2000 और 1000 के गिफ्ट उपलब्ध करवाए जा रहे हैं, तो आप इसे भी एक्सेस कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, आपको Unacademy लर्निंग ऐप पर उपलब्ध है। आप लोगों के लिए हमारे द्वारा एक नया चैनल यूपीएससी, जो कि एक यूट्यूब चैनल है, शुरू किया गया है। आज आपको पता चलेगा कि एलान मस्क जो टेस्ला वाले हैं, उन्होंने इंडिया आने के लिए किस प्रकार का रणनीतिक गोचा लगाया है, क्या किया है उन्होंने टैक्स से बचने के लिए, क्या रणनीति अपनाई है, चर्चा करेंगे और ये किस प्रकार से गलत है आपको जानना होगा, जरूर जानिएगा। बहुत अच्छा डिटेल में सेशन लिया जा रहा है, सुबह सवा सवा आठ बजे देखना ना भूलें। नंबर दूसरे सवाल पर हम पहुंचते हैं। पुणे अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का 19वां संस्करण 4 से लेकर 11 मार्च तक आयोजित किया जाना है। यह किसको समर्पित किया जा रहा है? मेरे प्यारे साथियों, ये कोविड 19 के जो फ्रंट लाइन वर्कर्स थे उनको समर्पित किया जा रहा है। यह 4 से लेकर 11 मार्च तक इंटरनेशनली आयोजित किया जाना है। पूना इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल आयोजित किया जा रहा है, जो कि कोरोना के फ्रंट लाइन वर्कर्स थे उन्हें समर्पित किया जा रहा है। 4 से 11 मार्च तक यह पुणे, जो कि महाराष्ट्र में स्थित है, यहां पर इसे आयोजित किया जाएगा। यह तथ्य याद रहना चाहिए। तेलंगाना ने महिला उद्यमियों को समर्थन देने के लिए किस राज्य के साथ समझौता हस्ताक्षर किया है? तो मेरे प्यारे साथियों, तेलंगाना ने गुजरात के साथ महिला एंटरप्रेन्योर्स की मदद करने के लिए हाल ही में समझौता किया है। उम्मीद है आप सभी साथी इस तथ्य को याद कर लेंगे। महिला उद्यमियों को बढ़ावा देने के लिए तेलंगाना सरकार के द्वारा यह कार्य किया गया है। गुजरात और तेलंगाना साथ में मिलकर के महिलाओं के लिए किस प्रकार से एंटरप्रेन्योरशिप की स्किल्स को डेवलप किया जाए, 240 महिला उद्यमियों को इस काम के लिए ट्रेन किया गया है। ऐसे 20 कैंडिडेट जो है वो मतलब शॉर्टलिस्ट किए गए हैं, जिन्हें इस पूरे इंक्यूबेशन के अंदर साथ-साथ ट्रेनिंग दी जाएगी। बात की जाए मेरे प्यारे साथियों तेलंगाना की, तो तेलंगाना आंध्र प्रदेश से टूटकर वर्ष 2014 में बना। चंद्रशेखर राव यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। बात की जाए गुजरात की, तो गुजरात और महाराष्ट्र कभी एक ही हुआ करते थे, मुंबई राज्य के नाम से जाना जाता था। गुजरात भारत का सबसे अधिक समुद्री सीमा साझा करने वाला राज्य है, तो तेलंगाना के साथ समुद्री सीमा ही साझा नहीं होती है, यानी कि यह लैंडलॉक राज्य है। ये तथ्य आप लोग याद कर सकते हैं। बात की जाए गुजरात की, तो यहाँ की राजधानी गांधीनगर है। यहाँ पर कोप 13 का आयोजन हुआ था फरवरी 2020 के अंदर, याद कर लीजिएगा। बॉन कन्वेंशन, जिसे आप कोप 13 के नाम से जानते हैं, उसका आयोजन हुआ था। मुख्यमंत्री विजय रूपाणी हैं, आचार्य देवव्रत यहाँ के गवर्नर हैं। यह पाकिस्तान से सीमा साझा करता है। राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र इसके साथ में पड़ोसी राज्य हैं जो बॉर्डर बनाते हैं। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हाल ही में जारी ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2020 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ? तो करेक्ट आंसर है मेरे प्यारे साथियों, चौथा स्थान भारत को हाल ही में प्राप्त हुआ है। दुनिया की 138 देशों में पावरफुल आर्मीज के रूप में अगर बात की जाए, मिलिट्री के अंदर बात की जाए, तो भारत का चौथा स्थान, अमेरिका पहले स्थान पर, रशिया दूसरे स्थान पर, चाइना तीसरे स्थान पर और भारत चौथे स्थान पर रहा। हमारा बालक पाकिस्तान चौथे स्थान पर ना रह, पांचवें स्थान पर ना रहकर दसवें स्थान पर रहा। क्लियर है? ये बातें आपको अतिरिक्त रूप से प्राप्त होनी चाहिए। <clears throat> हाल ही में किस खिलाड़ी ने महिला वर्ग के अंदर योनेक्स थाईलैंड बैडमिंटन ओपन 2021 का खिताब जीता है? मेरे प्यारे साथियों, हाल ही में कैरोलिना मारिन ने योनेक्स बैडमिंटन टूर्नामेंट जीत लिया है। कैरोलिना मारिन के द्वारा यह खिताब जीता गया है। यह योनेक्स कहां पर आयोजित हुआ था? थाईलैंड के अंदर आयोजित हुआ था। 12 जनवरी से 17 जनवरी के बीच आयोजित किया गया था। वर्ल्ड बैडमिंटन फेडरेशन के द्वारा इसे आयोजित किया गया था। कैरोलिना मार्टिन ने यह खिताब जीत लिया है। महत्वपूर्ण रूप से आप इसे याद रख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। हावड़ा और कालका मेल एक्सप्रेस का नाम किसके नाम पर रखा गया है? उम्मीद है आप सभी साथी इस नाम से सहमत होंगे। मेरे प्यारे साथियों, नेताजी के नाम पर रखा गया है। याद रखिएगा, कल नेताजी का जन्म दिवस पराक्रम दिवस के रूप में मनाने की बात हो रही है। हावड़ा जो कि कहां पर स्थित है? हावड़ा मेरे प्यारे साथियों पश्चिम बंगाल में स्थित है। तो पश्चिम बंगाल को ध्यान में रखते हुए इस ट्रेन का नाम ही नेताजी एक्सप्रेस रख दिया गया है, क्योंकि भारत कल यानी कि एक सौ तेईस जनवरी, तेईस जनवरी को मेरे प्यारे साथियों नेताजी का 125वां जन्म दिवस मनाएगा। याद रखिएगा, 23 जनवरी अठारह सौ सत्तानवे को नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जन्म हुआ था। उन्होंने कांग्रेस के दो सत्रों की, हरिपुर और त्रिपुरी अधिवेशन की जो है वो अध्यक्षता की थी, याद रखिएगा, ठीक है ना। कालका मेल हावड़ा को जोड़ती है और यह सुभाष चंद्र बोस जो है मेरे प्यारे साथियों इसके ऐतिहासिक रूप से मान्यता भी रखती है कि यहां पर सुभाष चंद्र बोस ने एक बार इसे दौड़ते हुए पकड़ा था। क्लियर है। किस राज्य द्वारा अवलोकन सॉफ्टवेयर लॉन्च किया गया है? तो मेरे प्यारे साथियों कर्नाटका के द्वारा अवलोकन सॉफ्टवेयर लॉन्च किया गया है बी एस येदियुरप्पा के नेतृत्व में। यह सॉफ्टवेयर अवलोकन का मतलब ही होता है कि यह एक प्रकार का निगरानी एप्लीकेशन होगा। 1800 प्रोग्राम इसके अंतर्गत चलेंगे। 1800 प्रोग्राम के साथ साथ कर्नाटका सरकार जो कि येदियुरप्पा सरकार है उसके द्वारा इसे लॉन्च किया गया है। मेरे प्यारे साथियों, कर्नाटका की राजधानी बेंगलुरु है। मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा, गवर्नर वजुभाई वाला हैं, मुख्य न्यायाधीश अभय श्रीनिवास ओका हैं। लोकसभा में सीट 28 है, राज्यसभा में सीट 12 है, विधानसभा में 224 सीटें हैं। महाराष्ट्र, गोवा, केरल, तमिलनाडु के साथ इसका मुख्यालय साझा होता है। इसरो का मुख्यालय बेंगलुरु में ही है। और मेरे प्यारे साथियों, यहां पर आपको मालूम होना चाहिए भारत की जो साइबर सिटी है उसके रूप में आप इसे जानते हैं। आगे बढ़ते हैं। किसे आयुष मंत्रालय का अतिरिक्त कार्यभार दिया गया है? आयुष मेरे प्यारे साथियों, आयुर्वेद, यूनान, आयुर्वेद, योगा, सिद्धहस्त, यूनानी और होम्योपैथी, यह डिपार्टमेंट जो है इसका अतिरिक्त कार्यभार हाल ही में किरण रिजिजू को दिया गया है। पहले यह कार्यभार किसके पास हुआ करता था? तो मेरे प्यारे साथियों, पहले यह कार्यभार डॉक्टर हर्षवर्धन जी के पास में हुआ करता था, ये याद रखिएगा। इससे पहले अगर बात करें तो यहां पर एक चीज और ध्यान में रख सकते हैं कि ये राज्य मंत्री जो हुआ करते थे वो श्रीपद नाइक हुआ करते थे आयुष मंत्रालय के, ये ध्यान रखिएगा।
आयुष मंत्रालय के ऊपर जो मतलब स्टेट मिनिस्ट्री है वो श्रीपद नाइक के पास हुआ करती थी, जिनका कि एक सड़क हादसे में निधन हो गया, तो उनके स्थान पर अब किरण रिजिजू को आयुष मंत्रालय का प्रभार सौंपा गया है। ये तथ्य याद कर लीजिएगा, ये स्टेट मिनिस्ट्री सौंपी गई है। प्रधानमंत्री ने 20 जनवरी 2021 को प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के तहत किस राज्य के 6.1 लाख लाभार्थियों को लगभग दो हज़ार छह सौ इक्यानवे करोड़ रुपए की वित्तीय सहायता जारी की है? तो मेरे प्यारे साथियों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा हाल ही में वित्तीय सहायता के रूप में उत्तर प्रदेश राज्य को वित्तीय सहायता प्रदान की गई है। 6.1 लाख मतलब 6.8 लाख घरों को इससे लाभ होगा, 6.1 लाख अभ्यर्थियों को इससे लाभ होगा। आवास निर्माण के लिए सरकार के द्वारा उन्हें यहां पर फंड उपलब्ध करवाया जाएगा। उत्तर प्रदेश भारत का सबसे बड़ा राज्य है। उत्तर प्रदेश की सीमा नेपाल नामक नेपाल से अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा होती है। उत्तराखंड, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार, इससे इसके बॉर्डर साझा होते हैं। उत्तर प्रदेश के अंदर भारत की सबसे अधिक विधानसभा सीटें हैं, सबसे अधिक लोकसभा सीटें भी उपस्थित हैं। मेरे प्यारे साथियों, याद रखिएगा, आठ राज्यों से बॉर्डर साझा करता है। मुख्य न्यायाधीश गोविंद माथुर हैं, गवर्नर आनंदीबेन पटेल हैं जो कि मध्य प्रदेश की भी हैं, योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री हैं। लखनऊ यहाँ की राजधानी है। भारत की सबसे अधिक जनसंख्या रखने वाला राज्य उत्तर प्रदेश है, जबकि क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ा राज्य राजस्थान है। किस राज्य सरकार ने मनरेगा के तहत कार्य दिवसों की संख्या 100 से बढ़ाकर 150 कर दी है? मेरे प्यारे साथियों, महत्वपूर्ण सवाल है, जान करके चलिएगा कि उत्तराखंड सरकार ने हाल ही में 100 से बढ़ाकर 150 दिन कर दी है मनरेगा के अंतर्गत मजदूरी पाने वाले दिनों की संख्या 150 दिन करने का निर्णय लिया गया है उत्तराखंड के अंतर्गत, जिससे लोगों को अत्यधिक रोजगार के साधन उपलब्ध हों। मुख्यमंत्री यहां पर त्रिवेंद्र सिंह रावत हैं। 15 दिन के अंदर इसकी समीक्षा हो जाएगी। गैरसैंण यहां की ग्रीष्मकालीन राजधानी ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाई गई है और शीतकालीन देहरादून है। रिसेंटली when has the हाँ जी तीन सौ चौवनवीं जयंती गुरु गोविंद सिंह जी की कब मनाई गई? तो मेरे प्यारे साथियों, हाल ही में 20 जनवरी को, हाल ही में 20 जनवरी को गुरु गोविंद सिंह जी की जयंती मनाई गई है। ये ध्यान रखिएगा, तीन सौ चौवनवीं जयंती है, ये मनाई गई है। गुरु गोविंद सिंह जो हैं ये सिख धर्म के दसवें गुरु थे, ये तथ्य आपको मालूम होना चाहिए। इनका जन्म पटना साहिब में हुआ था, ये तथ्य अतिरिक्त रूप से मालूम होना चाहिए। इनके अनुसार जो गुरु गोविंद सिंह जी की बर्थ एनिवर्सरी है वहीं से ही ग्रेगोरियन कैलेंडर जो है वो शुरू होता है, डे वन उसी को माना जाता है। हर साल 20 जनवरी को यह त्योहार मनाया जाता है। नानक शाही कैलेंडर इसी दिन इनके जन्म से शुरू होता है। हाल ही में किस संगठन के द्वारा कस्टमाइज्ड मर्चेंडाइज लॉन्च किया गया, लॉन्च करने की घोषणा की गई? तो इसरो के द्वारा शुरू की गई। इसमें क्या किया जाएगा? इसमें इसरो के नाम से ही कपड़े बेचे जाएंगे, मग बेचे जाएंगे और भी बहुत सारा सामान जिन पर इसरो लिखा होगा वो आप लोगों के लिए उपलब्ध कराया जाएगा। इसरो ने 15 ऐसे प्रोडक्ट बनाना निर्धारित किया है जिससे कि लोगों तक उसकी पहुंच बढ़े, लोगों के बीच में उनकी जो पहुंच है, साइंस के प्रति लोगों की जिज्ञासा है वो बढ़े, इस प्रकार का सामान बेचने का निर्णय इसरो ने किया है ताकि लोगों के बीच में अवेयरनेस पहुंच जाए। इसरो की स्थापना 1969 में हुई थी। विक्रम साराभाई इसके फाउंडर हुआ करते थे। बेंगलुरु में इसका हेडक्वार्टर है और मेरे प्यारे साथियों इस समय जो है वो के जो अपने सिवन साहब हैं वो इसके निर्देशक हैं। आगे बढ़ते हैं आगे सवाल की तरफ। किस राज्य सरकार के द्वारा गोरेवाला इंटरनेशनल चिड़ियाघर का नाम बदलकर Bala Saheb Thackeray Gorewada international zoological park कर दिया है? तो मेरे प्यारे साथियों नन अदर देन महाराष्ट्र के द्वारा यह काम किया गया है। नागपुर के अंदर स्थित है यह पार्क, जिसको बाला साहेब ठाकरे के नाम पर मेरे प्यारे साथियों नाम परिवर्तित कर दिया गया है। बाला साहेब ठाकरे शिवसेना के संस्थापक सदस्य कहे जाते हैं। मेरे प्यारे साथियों 26 जनवरी से इसका इनॉग्रेशन होगा। यहां पर जू के अंदर सफारी की जा सकेगी, यानी कि घूमने जाया जा सकेगा जूलॉजिकल पार्क के अंदर। WHO के कार्यकारी बोर्ड के 148वें सत्र के अंदर अध्यक्ष कौन बना है? तो मेरे प्यारे साथियों डॉक्टर हर्षवर्धन, आपको याद होना चाहिए, जो कि भारत के अंदर <clears throat> स्वास्थ्य मंत्री हैं, ये यहाँ के अध्यक्ष बन गए हैं। ये हमने आपको बहुत पहले भी बताया था। 148वें सत्र की इन्होंने यहाँ पर अध्यक्षता की है। 18 जनवरी को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से ही यह सेशन कंप्लीट हुआ था। यह तथ्य आपको मालूम होना चाहिए। एग्जीक्यूटिव बोर्ड के मेंबर के रूप में वर्ष 2023 तक डॉक्टर हर्षवर्धन रहने वाले हैं। WHO के बारे में आपको मालूम होना चाहिए, टेड्रोस एडहेनॉम वर्तमान में इसके प्रधान हैं। क्रिकेट से किस तेज गेंदबाज ने फ्रेंचाइज क्रिकेट से संन्यास लेने का फैसला किया है? तो मेरे प्यारे साथियों हाल ही में लसिथ मलिंगा ने अपने द्वारा क्रिकेट के जो फास्ट क्रिकेट मैच है उससे संन्यास लेने का निर्णय लिया है। मेरे प्यारे साथियों आईपीएल के इतिहास में ये अग्रणी रहे हुए हैं। लसिथ मलिंगा श्रीलंका से खेलने वाले खिलाड़ी हैं। मुंबई इंडियंस की तरफ से आईपीएल में खेला करते थे। इन्होंने फ्रेंचाइज क्रिकेट से यानी कि आईपीएल जैसे क्रिकेट जो है उनसे संन्यास लेने का घोषणा किया है। ये थे मेरे प्यारे साथियों आज के 15 सवाल। उम्मीद है आप सभी को क्वेश्चन और क्वेश्चन से रिलेवेंट जानकारी यहां पर प्राप्त हुई होगी। अपने सभी साथियों से इस सेशन को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मेरा रेफरल कोड है अंकित टेन, जिसका उपयोग करके Unacademy पर उपस्थित मेरी स्पेशल क्लासेस सुबह सवा दस बजे, दोपहर बारह बजे, दोपहर एक बजे जो भी स्पेशल क्लासेस होती हैं उन्हें आप इससे ज्वाइन कर सकते हैं। टेन परसेंट डिस्काउंट भी प्राप्त कर सकते हैं। Unacademy राइज 2.0 पर टेस्ट देकर के आप 3000, 2000 और 1000 के पुरस्कार रोज जीत सकते हैं। रोजाना सुबह साढ़े आठ बजे Unacademy लर्निंग ऐप पर आपके लिए टेस्ट होता है। सुबह सवा आठ बजे यूपीएससी चैनल पर हमारे द्वारा एक इशू कवर किया जाता है और कल हमने एक इशू कवर किया था शाम को सवा सात बजे, जिसमें ये पढ़ाया गया था कि कौन-कौन सी हाल ही में महत्वपूर्ण नियुक्तियां हुई हैं अमेरिकी प्रशासन में, उसे भी देखना ना भूलें। Thank you so much, अपना ख्याल रखें। फिर मिलते हैं सुबह साढ़े छह बजे इसी चैनल पर न्यूज़ एंड एनालिसिस शो में। Till then take care, thank you so much.